हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Infibeam एवेन्यूज लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो साढ़े अड़तालीस रुपए तक ये गया था ऊपर, काफ़ी अच्छा खासा जंप इसमें देखने को मिला। कल की बात करें तो 20% इसमें बड़ा जंप देखने को मिला। एंड ऑफ कोर्स एक जो कि न्यूज़ ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी है और न्यूज़ क्या इस वीडियो के थ्रू आपको पता चलेगा। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज़ मिस कर जाएंगे। तो आज के लो की बात करें तो चौवालीस रुपये सत्तर पैसे इसका आज का लो है। अगर बावन वीक हाई की बात करें तो अट्ठावन रुपये चालीस पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें तो पैंतीस रुपये पच्चीस पैसे इसका बावन वीक लो है। तो गाइस, यहाँ पर ना तो बावन वीक लो पे है ना हाई पे है, बीच में अभी कंडीशन बीच की है। इवन जो कंडीशन है वो ऑफ कोर्स बाय करने वाली कंडीशन है। अगर इसके मैक्सिमम की बात करें तो सवा सौ रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था और अभी एट प्रेजेंट आपको सैंतालीस रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मिल रहा है। अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफ़ी सारी चीज़ें स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो सवा ग्यारह लाख क्वांटिटी वॉल्यूम जो कि बीएसई पे ट्रेड हुआ है। अगर बात करें एनएससी की तो करीब करीब दो करोड़ क्वांटिटी वॉल्यूम जो कि एनएससी पे ट्रेड हुआ है। It means कि काफ़ी ज़बरदस्त इसमें बाइंग और सेलिंग हो रही है मार्केट में। एंड अगर बात करें आज की तो ऑफकोर्स काफ़ी डाउनफॉल भी इसमें देखने को मिला है, बट अपसाइड भी इवन जो कि साढ़े अड़तालीस रुपये को टच किया है आज इसने। तो इसके अलावा अगर डाउनफॉल की बात करें तो चौवालीस रुपये, साढ़े चौवालीस रुपये, पौने पैंतालीस रुपये तक ये नीचे गया था। एंड आ, कल की बात करें तो ऑफकोर्स जो कि बीस परसेंट इसमें जो कि अपसाइड देखने को मिला था, एक ज़बरदस्त उछाल जो कि एक कदम से जो कि चालीस रुपये से नीचे आपको, आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी चालीस रुपये से नीचे लेने की और ऑफ कोर्स आपको मिल रहा था उस टाइम पर। एंड अगर बात करें इसके सेंटीमेंट की तो 86% बाय का, 7% सेल एंड 7% होल्ड करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर बात करें इसके फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन भी काफ़ी बेटर है। इवन अगर इसके रेवेन्यू की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इसमें जंप देखने को मिला है। ईयर ऑन ईयर तो करीब करीब दो गुना से भी ज़्यादा इसमें जो कि रेवेन्यू में जंप देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में ऑफकोर्स जो कि यहाँ पर जो कि डाउनफॉल क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने को मिलता है करीब करीब तीन गुना, बट ईयर ऑन ईयर बात करें तो गाइस जंप भी देखने को मिल रहा है। एंड अगर बात करें अर्निंग पर शेयर की तो करीब सेम सिचुएशन तो ऑफकोर्स नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पर जो कि काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर। एंड अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग इकतीस point zero nine percent promoter holding है। पब्लिक की बात करें तो इकसठ पॉइंट इकतालीस परसेंट होल्डिंग है। अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो seven point zero five percent यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग है। अगर बात करें डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की तो यहाँ पर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की होल्डिंग पॉइंट जीरो थ्री परसेंट जो कि नजर आ रही है। अदर्स की बात करें पॉइंट फोर टू परसेंट यहाँ पर अदर्स की भी एंट्री है। एंड गाइस एक चीज़ नोटिस करने को मिलेगी कि यहाँ पर प्रमोटर प्लेज है वो बिल्कुल ज़ीरो हो चुका है। ऑफ कोर्स काफ़ी इसमें यहाँ पर जो कि मेहनत मशक्क़त करनी पड़ी। इवन अगर बात करें Infibeam Avenue की तो यहाँ पर जो कि 1.77 से ज़ीरो कर दिया है इसने जो कि प्लेज को। इससे पहले अगर बात करें एक साल पहले की तो 7.53% इसमें जो कि प्रोमोटर प्लेज हुआ करता था, जो कि बिल्कुल अभी इतना डाउनफॉल इसमें आया है। ऑफ कोर्स जो कि काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। एंड गाइज अगर बात करें होल्डिंग की तो होल्डिंग में भी चेंजेस हुआ है। अगर यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात करें तो यहाँ पर भी इवन काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिला है। ईयर ऑन ईयर तो करीब करीब जो कि एक परसेंट से भी ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो ऑफ कोर्स यहाँ पर होल्डिंग जो कि दोबारा से इंक्रीज हुई है, ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। जून क्वार्टर में होल्डिंग इंक्रीज हुई है। एंड गाइस इसके अलावा अगर बात करें डोमेस्टिक की तो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की जो कि एक दोबारा से एंट्री जून क्वार्टर में पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के साथ हो चुकी है। अगर बात करें पब्लिक की तो पब्लिक होल्डिंग की यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। It means that is good news, क्योंकि मैं हर बार बोलता हूँ कोई भी कंपनी यहाँ पर हम जैसे लोगों के लिए नहीं बैठी हुई है, पब्लिक के लिए नहीं बैठी हुई है, ये सिर्फ अपने लिए ही बैठे हुए हैं, मैक्सिमम प्रॉफिट इनको मिले, यही ऑफ कोर्स इसी के लिए यहाँ पर जो कि, अ, Share Market में अभी बैठे हुए हैं। एंड अगर बात करें यहाँ पर अदर्स की तो अदर्स की एंट्री जो कि ऑफ कोर्स यहाँ पर स्टेबल है, कोई चेंजेस इसमें नज़र नहीं आ रहा। एंड अगर बात करें पब्लिक की तो guys public holding of course काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, प्राइस को थोड़ा सा यहाँ पर स्टेबल किया जाए, यहाँ पर जो कि, अ, इवन जो कि 40 से 45 या 50 रुपए की रेंज में इवन स्टेबल किया जाए कुछ टाइम के लिए, क्योंकि यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग है वो काफ़ी बड़ी तादाद में है। एंड काफ़ी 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 इवन, अ, जो कि, अ, यही होगा कि इसको नीचे लाया जाए, प्रोमोटर की होल्डिंग को इंक्रीज़ किया जाए। तो गाइज़ यहाँ पर हो सकता है कि प्राइस इस, अ, जो कि चालीस रुपये से लेके पचास रुपये की रेंज में अभी स्टेबल हो, जब तक यहाँ पर जो कि प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज ना हो। सो, इसके अलावा अगर बात करें म्यूचुअल फंड की तो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग की बात करें तो कोई चेंजेस इसमें जो कि एक ऑफकोर्स जो कि दोबारा से एंट्री ली गई है, जो कि मैंने बताया था पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के साथ जो कि। एंड अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो फॉरेन इन्वेस्टर्स में होल्डिंग जो कि इंक्रीज हुई है, ऑफकोर्स ये एक अच्छा साइन यहाँ पर नजर आ रहा है जून क्वार्टर में फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि काफ़ी काफ़ी सारी न्यूज आ रही है जो कि जिनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। काफ़ी सारी वीडियो मैंने आपको शेयर की है ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ जो कि इन्फी-, Infibeam Avenue की, चाहे वो जियो के साथ पार्टनरशिप की बात हो या फिर कुछ काफ़ी सारी न्यूज़ जो कि इवन स्टेटमेंट की बात हो, काफ़ी सारी न्यूज़ जो कि मार्केट में फ्लैश हो रही है। एंड अगर बात करें डिविडेंड की, ऑफकोर्स जो कि डिविडेंड भी ऑलरेडी अनाउंस कर चुका है, जिसकी एक्स डेट ऑलरेडी आ चुकी है, तो सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो बात करें डिविडेंड की तो यहाँ पर जो कि 15 सितंबर को जो कि इसकी एक्स डेट है और 5 पैसे पर इक्विटी शेयर ये डिविडेंड ऑलरेडी अनाउंस कर चुका है। तो गाइस आपके पोर्टफोलियो में आपको 15 या उससे पहले आपको बाय करने होंगे, तब भी आप इस डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। सो गाइस, जिस तरीके की जो अभी एट प्रेजेंट जो प्राइस है करीब चालीस रुपए के आसपास का, उसको देखते हुए ऑफ कोर्स जो कि काफ़ी बेटर है। इवन डिविडेंड की बात करें तो point zero five percent, it means कि पाँच पैसे पर इक्विटी शेयर ये डिविडेंड दे रहा है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि न्यूज़ की, तो गाइज ऑफ कोर्स काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ जो कि एक तेरह अगस्त को आई थी, जो Infibeam Avenue is looking to acquire a point of sale company. तो गाइज काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ अनाउंस हुई थी एंड ऑफ कोर्स इसकी वजह से इसमें जो कि प्लस भी देखने को मिला, क्योंकि इवन काफ़ी सारी अनाउंसमेंट जो कि की जा रही है Infibeam Avenue से, चाहे बेशक वो स्टेटमेंट की बात हो या फिर जियो के साथ जो कि जो इवन जो इसकी पार्टनरशिप की एक्सटेंशन की बात हो, काफ़ी सारी न्यूज़ जो कि मार्केट में फ्लैश हो रही है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि आज की ब्रेकिंग न्यूज़ की, तो काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ आई है even Infibeam Avenue in focus, जो कि फोकस में है। क्यों है फोकस में? Why PayU PayU's acquisition of BillDesk, जो कि बिलडेस्क को पेयू ने एक्वायर किया है। एंड अभी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जो Infibeam Avenue है उसको पेटीएम एक्वायर करेगा, कुछ ऐसे ही अनुमान लगाए जा रहे हैं। So guys Gupta said In a big, a big development in the digital uh, payment industry, PayU has bought a BillDesk for USD 4.7 billion, and with this news, Infibeam Avenue comes into focus, says Zee Business uh, senior research analyst Kushal Gupta in a Zee Business ex exclusive news on Tuesday. Uh, Gupta said, uh, says, uh, if we go according to the media report, Paytm, which is planning one of the biggest ever initial public offering in the stock market industry, was aiming to acquire PayU, BillDesk and Infibeam Avenue. However, PayU taking over BillDesk make it Paytm's competitor. So guys, यहाँ पर जो कि ये तो इवन हो चुके हैं एक साथ पेयू और बिलडेस्क की बात करें तो, एंड अभी जो बचा है वो है Infibeam Avenue. तो गाइज काफ़ी चांसेस हैं कि यहाँ पर Infibeam Avenue को पेटीएम एक्वायर कर ले। तो जैसे ही ये एक्विजिशन होगी, ऑफ कोर्स एक जो कि बड़ा धमाका इसमें जो कि ऑटोमेटिक होगा, क्योंकि अगर बात करें पे, पेटीएम की तो ऑलरेडी एक जो कि अनाउंसमेंट कर चुका है कि सबसे बिगेस्ट एवर आईपीओ लेके आ रहा है Paytm. And guys of course जिसका इवन मैंने एक वीडियो के थ्रू आपको बताया भी था कि पेटीएम एक बिगेस्ट एवर आईपीओ लेके आ रहा है। तो गाइस जैसे अगर ऐसे हुआ तो ऑफ कोर्स यहाँ पर एक बड़ा जंप आपको देखने को मिलेगा Infibeam Avenue में। एंड अगर ऐसा हुआ कि जियो में या फिर जियो और Infibeam Avenue में कोई पार्टनरशिप हुई, क्योंकि यहाँ पर ऑफ कोर्स कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड किया जा रहा है, इवन अगर बात करें जो कि Infibeam और इसके जियो के, तो गाइज हो सकता है यहाँ पर भी कुछ इवन खिचड़ी पक रही हो। अगर ऐसा हुआ तो गाइज काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर प्रॉफिट आपको मिलने वाला है। तो गाइज यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके इसको इकट्ठा कर लीजिए और एक बड़ा प्रॉफिट ऑफकोर्स आपको इन फ्यूचर मिल सकता है, जिस तरीके की जो अभी सिचुएशन जो कि न्यूज़ निकल के आ रही है मार्केट में। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.